हे गाइस तो मैं फटाफट आपको बता देती हूँ कि आप MYNTRA का e-voucher कैसे रिडीम कर सकते हो। तो मैंने अभी रिसेंटली PhonePe से MYNTRA का e-voucher परचेज़ किया था क्योंकि कम ऑन कैशबैक मिल रहा था और थोड़ा एडवांटेज लेना तो बनता है। जब आप e-voucher परचेज़ करते हो तो आपके पास उसकी कुछ डिटेल्स आती है, जैसे वाउचर नंबर, वैलिडिटी और पिन। अब वैलिडिटी आपको ध्यान रखना है क्योंकि उसी दौरान जब आप इसे यूज़ करोगे तो ये वैलिड होगा, अदरवाइज़ ये ख़राब हो जाएंगे, मतलब आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे। तो वैलिडिटी ध्यान रखना और बाकी दो चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी MYNTRA ऐप में। तो बस अब हमें MYNTRA ऐप खोलनी है। जो भी प्रोडक्ट आपको परचेज़ करना है उसे आपको कार्ट में डालना है, उसे सेलेक्ट करना है, प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करना है। तो आगे पेमेंट का ऑप्शंस आएंगे। अगर आपको सारे ऑप्शंस नहीं दिख रहे हैं तो वहाँ पे छोटा सा लिखा होगा चेंज, तो आप चेंज पे क्लिक करना, आपको सारे ऑप्शंस दिखने लग जाएंगे। हाँ, अगर आप वेब में ये कर रहे हैं तो आपको सारे ऑप्शन ऑलरेडी दिख रहे होंगे, तो ये करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप देखोगे कि लास्ट में लिखा है have a gift card question mark, तो आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। वहाँ पे आपको अपना वाउचर नंबर और 6 डिजिट पिन डालना है जो हम मैंने आपको PhonePe की ऐप में दिखाया था। अब बस यहाँ पे आपको ऐड टू MYNTRA क्रेडिट करना है। तो जितने भी अमाउंट का आपने वाउचर परचेज़ किया था वो सारा अमाउंट आपका MYNTRA क्रेडिट में आ जाएगा। अब बस पेमेंट के दौरान MYNTRA क्रेडिट को टिक करना। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा क्रेडिट हो गया एट हंड्रेड रुपीज़, तो आप इसे टिक करना, तो जो भी बैलेंस अमाउंट होगा वो पे करना और आपका ऑर्डर हो जाएगा। That's it for today. If you like my video, do like, share and subscribe. Okay, see ya.